मुझे बहुत तेज़ भूख लग रखी थी, नाश्ते का टाइम हो रखा था और मैंने देखा कि माँ कुछ इस तरीके से धागे की मदद से कुछ चीज़ों को फ्राई कर रही थी। मुझे कुछ भी समझ में नहीं आ रहा था तो माँ ने यहाँ पर मुझे बताया कि उन्होंने एक बाउल में एक कटोरी के लगभग मैदा लिया है और इसी के साथ में उन्होंने यहाँ पर एक कटोरी के लगभग पानी भी डाल दिया है ताकि इसका एक घोल तैयार कर सके। तो देखते ही देखते माँ ने यहाँ पर एक स्पैचुला की मदद से इन सारे मिश्रण को जो है, इस मैदे को जो है अच्छे से मिक्स करना शुरू कर दिया। मुझे तो आज कुछ भी समझ में नहीं आ रहा था कि आखिर माँ ये क्या बना रही है। तो माँ ने यहाँ पर बताया कि वो बहुत ही टेस्टी सी चीज़ बना रही है जो बहुत ही यूनिक है और आज से पहले मैंने कभी भी नहीं खाई है। तो मैंने कहा कि चलो बढ़िया है, आज माँ कुछ मुझे बहुत ही बढ़िया सा खिलाने वाली है। इसी के साथ में माँ ने यहाँ पर थोड़ा सा बेकिंग पाउडर भी डाल दिया और साथ ही में थोड़ा सा नमक भी डाल दिया। नमक स्वादानुसार माँ ने यहाँ पर ऐड कर दिया है और फिर से इन सारी चीज़ों को जो है अच्छे से मिक्स करना शुरू कर दिया। अब माँ ने बोला कि वो यहाँ पर चिली फ्लेक्स भी ऐड करेगी। चिली फ्लेक्स से क्या है कि इसका जो स्वाद है वो काफ़ी ज़्यादा बढ़ जाएगा। आप चाहें तो लाल मिर्ची का भी इस्तेमाल कर सकते हैं, लेकिन चिली फ्लेक्स का इस्तेमाल करोगे तो माँ ने बताया बहुत ही ज़्यादा अच्छा रहेगा। तो यहाँ पर इन सारी चीज़ों को जो है अच्छे से मिक्स करना शुरू कर दिया और अब माँ ने यहाँ पर थोड़ी सी गाजर कद्दूकस करके रखी हुई थी, वो भी डाल दी और साथ ही साथ थोड़ा सा यहाँ पर प्याज भी एक कटा हुआ रखा था, वो भी डाल दिया। और अब माँ यहाँ पर पालक को भी ले आई। पालक भी माँ ने यहाँ पर चॉप करके रखी हुई थी, वो भी इसमें डाल दी। हालांकि ज़्यादा पालक का इस्तेमाल नहीं किया है, बस थोड़ी ही पालक का माँ ने इस्तेमाल किया। और साथ ही साथ अब इसमें एक बारीक कटी हुई हरी मिर्ची डाल दी और इन सारी चीज़ों को जो है अच्छे से मिक्स करना शुरू कर दिया। तो माँ ने बोला कि बहुत ही अच्छा सा मिश्रण माँ ने यहाँ पर तैयार किया है, लेकिन अभी इसमें एक दो चीज़ें और डलेगी। तो मैंने कहा अब और इसमें क्या जाएगा? तो माँ ने बोला कि अब बेटा इसमें हम सूजी का इस्तेमाल करेंगे। सूजी जो है वो काफ़ी ज़्यादा क्रिस्पीपन देती है और बहुत ही ज़्यादा अच्छी भी लगती है इस रेसिपी में। तो मैंने कहा कि ये तो सारा घोल तैयार हो गया है, अब आप क्या करोगी? तो माँ ने बोला कि इसको अब हम 10 से 15 मिनट के लिए छोड़ देंगे। तो माँ ने यहाँ पर इसको 10 से 15 मिनट के लिए छोड़ दिया। तो देखते ही देखते ये थोड़ा सा गाढ़ा भी हो गया। तो माँ ने बोला कि बस इसी तरीके का ये हमें चाहिए था, अब तुम फटाफट से है ना एक पॉलीथीन ले आओ। तो मैंने यहाँ पर माँ को अच्छे से पॉलीथीन दे दी जो कि वो पहले ही हमने वॉश करके रखी हुई थी और इस तरीके से ये जो सारा मिश्रण है माँ ने इस पॉलीथीन में डाल दिया और इसको कुछ इस तरीके से अच्छे से पैक कर लिया। मैंने कहा ये सब तो कर लिया है माँ, लेकिन अब आप क्या करोगी? तो माँ ने बोला कि इसको अब कैंची की मदद से थोड़ा सा कट करने दो ताकि हम इसको मिश्रण को जो है फ्राई कर सके। और माँ ने यहाँ पर एक धागा भी बांध लिया था और कुछ इस तरीके से धागे की मदद से इन सारे मिश्रण को जो है कट करके डालने लगी। मेरी माँ यहाँ पर आखिर कौन सी रेसिपी बना रही है ये तो हमें थोड़ी देर में पता चल जाएगा। तब तक आप मुझे कमेंट करके बता दीजिए कि आप ये मेरा प्यारा सा जो वीडियो है वो देश के कौन से कोने से देख रहे हैं, ताकि मैं आपका थैंक्स कर सकूँ। पिछला थैंक्स जाता है मनदीप कौर जी को पंजाब डिस्ट्रिक्ट पटियाला से, और साथ ही साथ परमजीत कौर को जाता है पटना बिहार से, और शिव गीता को जाता है मुंबई से, और पिंकी अवनी गुप्ता जी को जाता है गुजरात से। तो आप भी मुझे प्यारे प्यारे से कमेंट कर दीजिए ताकि आपका नाम भी मैं अपने अगले वीडियो में ले सकूँ। और देखते ही देखते माँ ने यहाँ पर धागे की मदद से इन सारी चीज़ों को जो है अच्छे से कट करना, यानी कि इस मिश्रण को कट करना शुरू कर दिया। तो मैंने कहा कि माँ ये तो एक जगह इकट्ठे हो गए हैं, कहीं ये एक दूसरे के साथ चिपक ना जाए। तो मैंने बोला कि अरे माँ ये तो ख़राब हो रहे हैं। तो माँ ने बोला कि नहीं बेटा ये बिल्कुल भी ख़राब नहीं हो रहे हैं, बस तुम थोड़ी देर रुक जाओ, तुम्हें सब पता चल जाएगा। तो मैंने देखा कि माँ ने एक एक करके इन सबको जो है इकट्ठा कर दिया, लेकिन जैसे ही माँ ने इसमें करछी चलाई ये सारे के सारे अपने आप ही एक दूसरे से अलग हो गए और बहुत ही ज़्यादा जैसे कुरकुरे नहीं होते उस तरीके की जो रेसिपी है वो माँ ने घर पर ही बना दी। हालांकि ये, ये कुरकुरे तो नहीं है लेकिन कुरकुरे जैसी शेप आ गई है और बहुत ही ज़्यादा सॉफ्ट और क्रिस्पी लग रहे थे देखने में। दे, इसको देखकर ही मन कर गया कि इसे तो अभी खा लिया जाए, लेकिन माँ ने बोला कि अभी बेटा ये पूरे तरीके से बने नहीं है, अभी भी ये कच्चे हैं, बस मुझे है ना इनको अच्छे से फ्राई कर लेने दो। तो दोस्तों क्या आपने भी कभी इस तरीके की रेसिपी अपने घर पर बनाई है? अगर हाँ तो मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना। और अब आप देख सकते हैं कि किस तरीके से ये जो क्रिस्पी वाले सॉफ्ट वाले कुरकुरे हैं वो पूरे तरीके से बनकर रेडी है और माँ ने अब इसको एक प्लेट में भी निकाल लिया है और माँ ने बोला कि ये बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगते हैं। तो दोस्तों आप भी जब चाहे इसको बड़े ही आसानी से घर पर बना सकते हैं और चाय के साथ में इसका आनंद ले सकते हैं, ग्रीन चटनी के साथ में आप इसका आनंद ले सकते हैं, बहुत ही ज़्यादा क्रिस्पी है। तो आज का दोस्तों वीडियो आप लोगों को कैसा लगा मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना। फ्रेंड्स मैं चलती हूँ, अपना और अपने परिवार का ध्यान रखना। Bye bye friends, take care.